फाइनली कंफर्म हो गया है Pixel 8 और 8 Pro India में लॉन्च होने वाले हैं फोर्थ अक्टूबर को। पहले थोड़ा डाउटफुल था कि Pixel 8 lineup India में लॉन्च होगी कि नहीं, क्योंकि Pixel 4, Pixel 5, Pixel 6 series India में कभी आई ही नहीं। But surprisingly last year Google ने Pixel 7 series India में लॉन्च कर दी थी और अब ऑफिशियली कंफर्म कर दिया है Google ने एक ट्वीट के थ्रू ये Pixel 8 और Pixel 8 Pro दोनों ही India में लॉन्च होने वाले हैं फोर्थ अक्टूबर को। तो लॉन्च तो साढ़े सात बजे फोर्थ अक्टूबर को होगा और प्री ऑर्डर्स भी नेक्स्ट डे शुरू हो जाएंगे अक्टूबर फिफ्थ को। और लॉन्च से पहले दोनों ही phones का डिज़ाइन ऑलरेडी रिवील हो गया है। हार्डवेयर में कुछ चेंजेस एक्सपेक्टेड हैं। सॉफ्टवेयर Google का तो बढ़िया ही होता है, लेकिन इस बार एक चीज़ फिक्स करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। अब वो क्या चीज़ है इसके बारे में डिटेल में बात करूंगी इस वीडियो में, लेकिन उससे पहले जो ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन है वो बता देती हूँ। डिज़ाइन ऑलरेडी रिवील हो गया है तो डिज़ाइन की तरफ नज़र डालते हैं। तो Google ने ना एक वीडियो रिलीज़ किया जिसमें Pixel 8 और 8 Pro का डिज़ाइन कंफर्म हो गया है। सेम Pixel 7 series वाला डिज़ाइन लैंग्वेज ही रहेगा, बस कैमरा मॉड्यूल ना थोड़ा सा चेंज कर दिया है। Pixel 7 Pro में ना जो पिल शेप्ड कैमरा मॉड्यूल था और उसमें कैमरा सेंसर ना बाहर को प्लेस था, वो Pixel 8 Pro में अंदर को डाल दिया है उस पिल शेप मॉड्यूल में और उसको एक्सटेंड कर दिया है। और कैप्सूल के पास ना एक नया टेम्परेचर सेंसर भी आ गया है जो बॉडी का टेम्परेचर को मेजर करने में हेल्प करेगा। मतलब बहुत ज़्यादा डिज़ाइन वाइज कुछ मेजर चेंज नहीं है, लेकिन छोटे मोटे चेंजेस हैं जो थोड़ा डिफरेंट लुक देंगे Pixel 8 Pro को Pixel 7 Pro से। बाकी वही मेटल बार होगा जिसमें कैमरा सेंसर्स प्लेस्ड होंगे, पेस्टल कलर्स और कर्व्ड बैक होगा और नीचे Google का ब्रांडिंग। वीडियो में ना Pixel 8 Pro white colour में और Pixel 8 rose gold colour में विजिबल है, तो ये कलर ऑप्शंस तो कंफर्म है ही। बाकी Google ने ना थोड़ी देर के लिए Pixel 8 Pro अपने ऑफिशियल वेबसाइट पर भी लिस्ट कर दिया था और फिर उसको रिमूव कर दिया। उसके हिसाब से Pixel 8 Pro white के अलावा ब्लैक, ब्लू कलर्स में भी अवेलेबल होगा। अब रही फ्रंट की बात, तो Google ने फ्रंट एंगल से नहीं दिखाया है Pixel 8 Pro, but leak suggest ये कर रही है कि इस बार कर्व डिस्प्ले की जगह फ्लैट डिस्प्ले होगा और इसके साथ साथ सेल्फी कैमरा के लिए पंच होल कटआउट तो होगा ही जैसे Pixel 7 Pro में था। अब features की बात करें तो वो Google ने अभी तक ऑफिशियली कंफर्म नहीं किया है, लेकिन लीक से सजेस्ट कर रही है कि इस बार भी सेम डिस्प्ले साइज होगा Pixel 7 Pro के साथ, जैसे 6.7 इंच का था बस वैसे ही होगा, लेकिन इस बार OLED panel की जगह AMOLED display use होगा। Pixel 7 Pro already 120 hertz refresh के साथ तो आता ही था, तो Pixel 8 Pro में भी सेम रहने वाला है। और कैमरा के लिए तो Pixel phones जाने ही जाते हैं, लेकिन इस बार थोड़े हार्डवेयर अपग्रेड्स हो सकते हैं शायद। जैसे मेन कैमरा 50 मेगापिक्सल का ही रहेगा, लेकिन इसमें नया जी एन टू सेंसर होगा। टेलीफोटो सेंसर भी 48 मेगापिक्सल का सेम ही रहने वाला है, बट अल्ट्रा वाइड उन्होंने 12 मेगापिक्सल को बढ़ाकर 64 मेगापिक्सल कर दिया है, which is actually a huge upgrade.
अब उसके बारे में बात कर लेते हैं जो मैंने इंट्रोडक्शन में बोला था कि फिक्स करने की ज़रूरत है, वो है परफॉर्मेंस। या मैं स्पेसिफिकली बोलूँ कि Google का जो अपना टेंसर चिप है ना, उसमें काफ़ी सारी चीज़ें फिक्स करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। अब जब पिक्सल 7 सीरीज़ आई थी ना, वो बहुत तगड़े फ़ोन्स थे, camera wise, build wise, software wise, हर तरह से। लेकिन समहाउ ना टेंसर जी टू चिप में बहुत सारी दिक्कतें थी जो टेंसर जी में भी हमने फेस की थी और जी टू में भी इश्यूज़ इतने सॉल्व नहीं हुए, और इसकी वजह से ना वो आईफोन या सैमसंग की एस सीरीज़ से पीछे रह गए। सबसे पहले तो गेमिंग में दिक्कत थी, हीटिंग इश्यूज़ होते थे और ओवरऑल परफॉर्मेंस में भी इससे बहुत फ़र्क पड़ता था। अब ये सारे इश्यूज़ हमने टेंसर जी टू चिपसेट में फेस किए थे पिक्सल 7 सीरीज़ में। अब वैसे तो Pixel 8 Pro इस बार अपग्रेडेड टेंसर जी थ्री चिपसेट के साथ आने वाला है, लेकिन अगर ये सारे इश्यूज फिक्स नहीं हुए तो बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंटिंग होगा। इसके अलावा बैटरी में भी अपग्रेड होने ही चाहिए, लेकिन लीक्स तो यही सजेस्ट करे कि कुछ चेंज नहीं होगा। पिक्सल 7 प्रो में 4926 एम एच बैटरी थी और अब Pixel 8 Pro में 5000 एम एच बैटरी होगी, और बदला क्या, कुछ भी नहीं। आई होप ऐसा ना हो, क्योंकि बैटरी वाइज भी ये चीज़ें बहुत ज़्यादा अफेक्ट करेंगी परफॉर्मेंस में। लेकिन सॉफ्टवेयर वाइज ना एक बहुत बड़ा चेंज होने वाला है। लीक से सजेस्ट कर रही है कि इस बार Google 5 साल के एंड्रॉयड अपडेट्स दे सकता है Pixel 8 lineup के साथ। ये एक्चुअली बहुत इंपॉर्टेंट चेंज होगा क्योंकि ऑलरेडी Pixel 8 Pro ना एंड्रॉयड 14 के साथ आएगा। सो यू कैन इमेजिन आपको 5 साल के और एंड्रॉयड अपडेट्स मिलेंगे, तो मतलब आराम से 6 साल तो फ़ोन चल ही जाएगा। तो which is a very good point. But I just hope कि चिपसेट थोड़ा पावरफुल हो ताकि वो इतने लंबे टाइम तक चल सके। अब रही price की बात, तो पिक्सल 7 प्रो ना सिंगल वेरिएंट में लॉन्च हुआ था, बारह जी बी और one twenty eight G B variant. Pixel 8 Pro expected है कि दो वेरिएंट्स में आ सकता है, बारह G B, one twenty eight G B और बारह G B, two fifty six G B variant. अब यूरोपियन प्राइजेस तो लीक हो गए हैं, one twenty eight G B variant शायद एक लाख दस हज़ार का हो सकता है और two fifty six G B एक लाख सत्रह हज़ार में आएगा। इवेंचुअली प्राइजेस कम ही होंगे। I am guessing कि Pixel 8 Pro India में 85,000 टू 90,000 तक का price रहेगा। तो ये तो इन्फॉर्मेशन अभी तक हमें पता है। बाकी 5 अक्टूबर को हमारा channel ज़रूर देख लेना क्योंकि हम लोग फुल रिव्यू वीडियो लाने वाले हैं। और अगर आप डेट भूल जाते हो तो channel को subscribe मत करना भूलना क्योंकि नोटिफिकेशन आ जाएगी and you can check out our video. बाकी कोई भी सवाल हो Pixel 8 lineup को लेकर या Pixel 8 Pro स्पेसिफिकली को लेकर तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। I will answer all your questions. बाकी मैं मिलूंगी अगले वीडियो में।